अध्यापने गुरु श्रीशी रवी शंकर आज अयोध्या जाएंगे और सभी पक्षकारों से मिलेंगे श्रीशी अयोध्या पहुँचकर सबसे पहले राम जन्मभूमी न्यास के अध्याक्ष महंत्र नित्य कोपाल दास से मिलेंगे श्रीशी हनुमान गड़ी के महंत्र राम दास राम जन्मभूमी न्यास के धर्मगुरों के साथ साथ पाबरी मस्जित के पैरोकार रहे आसेम अंसारी के बेटे इकबाल अंसारी से भी मुलाकात कर सकते हैं औल इंडिया परसन लॉबोर्ड ने श्रीशी रवी शंकर से अयोध्य मामले का हल निकालने के लिए अपना फॉर्मूला पेश करने को कहा है इससे पहले श्रीशी रवी शंकर उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगिया अधितनाथ से मिले और बातचीत से मसला सुलजने की उमीद जताई राममंदिर मामले का हल तलाशने के लिए श्रीशी रवी शंकर शियाफ वकबोर्ड के नेताओं से पहले ही मुलाकात कर चुके हैं नैशनल कॉन्फरेंस अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने फिर पाकिस्तान के समर्थन वाला बयान दिया है फारुक अब्दुल्ला ने लोसी के पास उरी में कहा कि आखिर हम कब तक ये कहेंगे कि पीयों के हमारा हिस्सा है जमु कश्मीर के पूर मुख्यमंत्री फारुक अब्दुल्ला पर बीजेपी ने पलटवार किया कहा उनकी ये सोच भारत के लोकतंतर के खिलाफ है इससे पहले 11 नवंबर को भी फारुक ने देश विरोधी बयान दिया था कहा था कि पीयों के भारत में कभी नहीं मिल सकता और कश्मीर मुद्दा सुलजाने के लिए पाकिस्तान से भी बातचीच जरूरी है अमेरिकी थिंग टेंग प्यूर रिसर्च सेंटर के सर्वे के मुताबिक पीम नरेंद्र मोदी अभी भारती राजनीती में सबसे लोकप्री अव्यक्ती है इस साल 21 फरवरी से 10 मार्च के बीच किये गए सर्वे के मुताबिक 88 प्रतीशत के आकड़े के साथ मोदी सबसे लोकप्रीय राजनीतिक शक्सियत है कॉंग्रिस उपाधिक शाहुल गांधी को 58 प्रतीशत लोगों ने दूसरी लोकप्रीय शक्सियत माना है कॉंग्रिस अध्यक्स तोन्या गांधी तीसरे और दिली के मुख्य मंत्री अर्विन के जिवाल इस सर्वे में चौथे स्थान पर है प्यूर इसर्च के मुताबिक दक्षिनी भारते राज्यों आंधर प्रुदेश, करनाटक, तमिलनाडू, तलंगाना और पश्चिमी राज्यों महराष, गुज्रा, चथिसगर में हर दस में से 9 भारते नागरेक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के पक्ष में है इसी तरह पूर्वी राज्यों, बिहार, जारखन, ओडीशा, पश्चिम मंगाल और उत्तरी राज्यों, दिल्ली, हरियाना, मध्यप्रदेश, पंजाब, राजिस्थान और उत्तर प्रधेश में प्रते एक 10 में से 8 नागरेक मोदी को पसंद करते हैं दिल्ली में बढ़ते प्रोदूशन से ने पटने के लिए पेट्रोलियम मंत्राले ने बड़ा कदम उठाया है मंत्राले ने तेल कंप्णियों से 1 अप्रेल 2018 से दिल्ली में बीए 6 ग्रेट का फ्यूल बेशने को कहा है पहले एनियम 2020 से लागू होना था कार कंपनियों को भी अप्रेल से BS6 ग्रेट वाली कारे बेशने को कहा गया है इसके साथ ही तेल कंपनियों को NCR के दूसरे शहरों में भी 2019 तक BS6 ग्रेट फ्यूल देने के विकलपों पर विचार करने को कहा गया है पेट्रोलियम मंत्राले ने एक अप्रेल 2017 से ही पूरे देश में BS4 ग्रेट के पेट्रोल और डीजल के बिक्रीश शिरू की थी गुजरात विधानसभा चनाव के पहले पीम मोदी 22 नवंबर से प्रचार अभ्यान की शिरुवात करेंगे पार्टी ने गुजरात में पीम नरिंद्र मोदी की 25 से 30 रैलियां आयोजित कराने और शेहरी शेत्र में रोडशो करने की योजना बनाई है गुजरात बीजेपी ने 182 सदस्य राजे विधानसभा के लिए चनाव प्रचार में 6-7 सीटों पर मोदी की एक रैलिया आयोजित करने की योजना बनाई है गुजरात चनाव में प्रथम चरण के चनाव के लिए नामांकन पत्र भरने की अंतिमती थी 21 नवंबर और दूसरे चरण की चनाव के संदर्ब में नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिमती थी 27 नवंबर है ऐसे में नवंबर के चौथे सब्ता से पिये मोदी की रैलियों की योजना बनाई जा रही है जमु कश्मीर के अनंतिनाग में अपने बेटे के आतंकी बनने की खबर सुनकर पिता को दिल का दौरा पढ़ गया 20 साल का माजित अपने कॉलेज की फुटबॉल टीम का खिलाडी था कुछ दिन पहले वो लशकरित तैबा में शामिल हुआ है आतंकी के रूप में सोशल मीडिया पर बेटे की वारल तस्वीर देखकर पिता को हार्ट अटेक बढ़ गया अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है आतंकी माजित के पिता का कहना है कि बेटे का ब्रेन वाश किया गया है सेना और पुलेस माजित की तलाश में अनंतनाग में अभियान चला रही है जमुकश्मीर के सोनमर्ग में सर्द्यों की पहली बर्थ बारी हुई मही कांदरबल में बर्थ बारी के साथ साथ बारिश भी हुई बर्थ गिरने की वज़े से इलाके का तापमान माइनस तीन टिग्री हो गया है सोनमर्ग में करीब तीन इंच बर्थ बारी रिकॉर्ड की गई मौसम विभाग का कहना है कि 2016-17 में काफी दिनों बाद कम बारिश हुई है इससे पहले 2007 में सर्दियों में बहुत कम बारिश हुई थी जमु कश्मीर के अलावा उत्तर भार्थ के कुछ पहाड़ी इलाकों में भी तापमान में गिरावट दर्ज की गई जमु कश्मीर के अलगाबादी शबीर शा के खिलाफ दिल्ली के अदालत ने आरोप तै कर दिये है मनी लॉंजरिंग के मामले में कोट ने शबीर शा के सहयोगी असलमवानी पर भी चार्ज फ्रेम किया है इडी ने साल 2011 में पुलिस की और से दर्ज एक मामले को टेक ओवर कर लिया है इडी ने आतंक्यों को फंड देने के मामले में शबीर शा के खिलाफ मामला दर्ज किया था जांच के दौरान पता चला कि शबीर पाकिस्तान से आये पैसे आतंक्यों को देता था वो लशकर के सर्गना हाफिस सईद के भी संपर्क में था और दोनों के बीच बाचीत के सबूत भी मिले हैं E.D. ने इस मामले में 62 लाख रुपए जब किये थे शबीर की पार्टी का IP अड्रेस पाकिस्तान में मिला है